आज का जो मारे टोपिक है उसमें हम IBC इस इंसोलवेंची एंड बेंकरप्सी कोर्ट 2016 का एक इंपोर्टेंट टोपिक को डिसकस करने जा रहे हैं जो है CIRP ओवर्वी इस कोर्पेट इंसोलवेंची रेजरेशन प्रोसेस वैसे कोई यह टोपिक नहीं है लेकिन यह CIRP ओवर् हम कोई टाइम लाइन कोई प्रोवीजन वह सब डिसकस नहीं करेंगे हम सिंपली यह देखेंगे कि यह प्रोसेस जो होता है CIRP का जो प्रोसेस होता है जब कंपनी इंसोलवेंट होती है कंपनी का जब CIRP का अप्लिकेशन फाइल होता है आफ्टर एड्मिशन CIRP का अगर प्रोसेस किया चलता है क्योंकि हम जब प्रोवीजन स्टाइंग में जब हम प्रोवीजन पढ़ श् gap ॹूल जलता है कि क्या प्रोसेस ये पूरा complete प्रोसेस कैसे चलता है इसकी वजह से हम लोग का intent भी ने समझ पाते हैं अद कर पूरा प्रोसेस को सब्सक्राइबiran Leans a civic worked with a company 1 ते इसनेlock इसनों नहीं किया तो बैंक के पास के बैंक क्या कर देगा and application file कर देगा application file करेगा adjudicating authority that is ncld national company log tribunal को ncld को ठीक है की जो है xyz ने default किया है अब इसमें भी दो चीज होती है कि जो application file होती है वह sections हम नहीं पढ़ेंगे जो यह हमारा है topic है उसमे't sections नहीं पढ़ेंगे just मैं लान चीज बता देती हूँ तो जब financial creditor application file करता हूं section 7 में करता है, operational करता है वो section 8 में करता है, and corporate data जब खुद से application file करता है, यह insolvency के तो section 10 में करता है, यह सब उन detail में respective sections जो है, हो है, वो detail में हम अलग-अलग videos में पढ़ेंगे, तो यहां पे क्या हो रहा है आपका, अगर corporate data अगर default कर रहा है, XYZ ने default किया, bank ने क्या क्या application file move किया NCLD में, ठीक है, अब NCLD क्या करेगा, अगर NCLD को लगेगा, कि यह जो है application admit होनी चाहिए, सच में अगर XYZ ने default किया है, तो वो admit कर देगा application को, और जैसे ही admit होता है, CIRP initiate हो ज corporate insolvency resolution process जो है, start हो जाता है, अब corporate insolvency resolution process start होते ही, appointment of the resolution professional, क्या करता है, जो आपका court जो है, वो interim resolution professional को appoint कर देता है, जो की corporate data है, जिसे corporate data है, उसके जो भी management में जो लोग है, उसके power को suspend कर देता है, and उसके powers को suspend करके interim resolution को professional को duty देता है, कि वो जो है corporate data को manage करेगा, हावेवर उनकी जो duties है, वो suspend नहीं होती है, duty suspend नहीं होती है, only power suspend होता है, ठीक है, तो interim resolution professional के पास power हो जाता है, CIRP initiate होते ही, कि वो क्या कर सकता है, corporate data को manage करेगा, जब तक CIRP चलेगा, CIRP process जब तक चलेगा, normally only 180 days का रहता है, लेकिन इसमें generally extension, जो 90 days का extension मिलता है, क्योंकि ये timely complete नहीं हो पाता है, in practical point of view, जैसे interim resolution professional पॉइंट होगा, वो क्या करेगा, आपके claims, पब्लिक announcement देगा, ठीक है, पब्लिक announcement देगा, पब्लिक announcement देने के बाद क्या करेंगे, पब्लिक announcement देगा, कि अगर कोई और creditors है, जिसने, जैसे माली जै, यहाँ पर SBA ने claim दिया, SBA के अलावा भी उस company के, XYZ Limited Company के और भी creditors हो सकते हैं, तो वो एक पब्लिक announcement देता है, ठीक है, अगर किसी और के भी claim है, तो वो भी उनको claim को submit कर सकता है, तो मैं आपको बताओं कि ये process कैसे चल रहा है, फिर कि NCLT ने क्या किया, XYZ Limited Company की CIRP को admit कर दिया, ठीक है, admit होते ही क्या हुआ, admit होने के साथ साथ, जो XYZ Limited का जो board था, उसके जो power है, उसको suspend हो गया, and power किस के पास आएगा, manage करने के लिए, IRP, interim resolution professional, जो की court ने point किया था, ठीक है, अब IRP क्या करेगा, interim resolution professional क्या करेगा, public announcement देगा, public announcement देगा, किस में, news papers में, कि कोई, इनके provisions हो, हम detail respective videos में पढ़ेंगे, देकिन मैं process आपको बता देने हुआ, जिसको आपको idea हो जाएगे, कि कैसे process चलता है, public announcement देगा, कि collect, जितने भी claims है, कि अगर जो applicant उसके अलावा भी XYZ Limited जो है, company है, उसके और भी creditors हो सकते हैं, तो उनके claims को invite करेगा, verify करेगा, and फिर committee of creditors बनाएगा, COC, committee of creditors बनाएगा, and उसकी फिर meetings को conduct करवाएगा, and CIRP को उसके साब से चलाएगा, जिस साब से जो committee of creditors की meeting में जो discuss होता है, ठीक है, अब committee of creditors बन गई, committee of creditors बनाने के बाद क्या होगा, appointment of resolution professional, अब जो IRP होता है, interim resolution professional जो होता है, वो तो आपका quarter point करता है, ठीक है, लेकिन, जब first COC meeting होती है, जब first COC, committee of creditors बनाने के बाद, first COC meeting होती है, committee of creditors की meeting होती है, वो IRP conduct करवाता है, interim resolution professional, अब जो subsequent meeting होती है, उसमें COC चाहे तो same person को continue कर सकती है, agent RP, या उसको replace भी कर सकती है, new RP को भी appoint कर सकती है, in his place, ठीक है, तो वो COC के पास power होता है, तो या तो वो same RP continue रहेगा, या फिर new RP appoint हो जाएगा, से example, same RP appoint हो गया, ठीक है, तो preparation of memorandum by RP, RP क्या करेगा, insolvency resolution professional क्या करेगा, information memorandum बनाएगा, जो CD है, उसका पूरा complete detail, उसके assets के regarding detail, liabilities, assets, spending litigation, वो सारी information जो अगर कोई person इसको buy करना चाहता है, जो investor अगर उसमें पैसा लगाना चाहता है, पैसा लगा कि उसको buy करना चाहता है, तो क्या-क्या information उसको चाहिए, वो सारी information जो है, एक information memorandum बनाएगा, and form G होता है, इसका invitation for expression of interest, that is form G, form G जो public announcement वापस है, इस बार जो public announcement देगा, वो देगा, इस company के sale के regarding, कि अगर कोई person इसको अगर purchase करना चाहता है, और यह XYZ को, तो वो in expression of interest में, जैसे terms and conditions लिखी हुई है, उसके according वो apply कर सकता है, ठीक है, अब क्या होगा, summation of resolution plan by the resolution applicant, अगर किसी को लगा कोई person interested है XYZ में, क्योंकि वो company को खरीदे में interested है, तो वो अपना plan देगा, resolution plan, कि मैं खरीदना चाहता हूँ, कैसे कैसे खरीदना है, मान लिजे कि अगर उसको, अगर 100 करोर रुपीस जो है, डिफोल्ट है उसका, टोटल डिफोल्ट अगर 100 करोर है, तो अगर मान लिजे कि XYZ limited company का जो टोटल डिफोल्ट है, वो 100 करोर है, तो आपका ये जो investor आएगा, मान लिजे Mr. A अगर आता है, तो वो अपना offer देता है, कि वो मैं ATCR जो है, वो पे करके ये company को खरीदना चाता हूं, तो इस तरीके से वो अपने terms के साब से resolution plan देता है, अब जो resolution plan आएगा, वो COC meeting में, committee of creditors की meeting में क्या करेगा, insolvency professional क्या करेगा, resolution professional क्या करेगा, COC की meeting में place करेगा, and COC की meeting में place होने के बाद, वो पूरा evaluate होगा, negotiate होगा, क्योंकि ऐसा होज़ता है, बहुत सारे applicants आते हैं, resolution applicants आते हैं, जो अपना plan देते हैं, तो सारे plans को evaluate होगा, and जिसको highest mark मिलते हैं, technical और financial, quantitative और qualitative में, जिसके highest marks होते हैं, उसको वो plan, उसको वो company मिल जाती है, resolution plan जैसे ही COC approve कर देगा, मालिजे, COC ने approve कर दिया Mr. A का plan, Mr. A का plan COC ने approve कर दिया, तो अब resolution professional क्या करेगा, उस plan का जो application है along with that plan किसको submit करेगा, adjudicating authority को, NCLT को submit करेगा, अब NCLT, resolution plan approved by the COC, approve अगर solution ने approve कर दिया, resolution plan approved by the A, या तो resolution plan, COC या तो COC reject कर देगा, तो company क्या चली जाएगी, COC ने approve किया या reject किया, अगर COC को वो समझ में नहीं आ रहेगी, जो offer दिया है resolution application ने, वो बहुत कम है, COC को नहीं समझ में आ तो directly यहां पे liquidation में चली चाहेगी, first step तो यह हो गया, या फिर second step ही हो गया, कि अगर resolution plan COC ने approve कर दिया, तो resolution professional क्या करेगा, वो plan को NCLT में file करेगा, and resolution plan rejected by A, अगर resolution plan reject हो गया, तो liquidation में चला जाएगा, और accept हो जाएगा, तो company क्या होगी, resolve हो जाएगी, जो की ultimate objective है, आई बी सी का, इंसोल्वेंसिन, बेंक अपसी, कोर्ट, प्रहाजन सिक्षिन का की company को resolve करने का, तो resolution, आपका जो है, resolution plan reject हो जाएगा, तो liquidation में चली जाएगी, resolution plan approve हो जाएगा, तो company जो है, वो revive हो जाएगी, इस तरिके से complete जो process है, वो CIRP का ये overview है, कि कैसे CIRP process जो है, आपका run करेगा, अब हम detail में next videos में detail में हम one by one पढ़ेंगे, कि corporate, यहाँ पे default application कौन-कौन से sections में file होती है, कौन-कौन file कर सकता है, कौन-कौन eligible है, interim resolution professional के लिए, ठीक है, committee of creditors कैसे बनती है, कि वैसे ये videos हमने कुछ-कुछ videos बना रखे हैं, वो आप इस channel की playlist में देख सकते हो, thank you, hope you like it.